चलिए एक बार फिर से स्वागत है आपका न्यूक के दूसरे क्लास में। और आज के इस क्लास में मैं इंटरफेस से रिलेटेड थोड़ी सी चीज़ें और भी आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से आप न्यूक को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो ताकि आपको, आप जब प्रैक्टिस करो तो आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो हमने लास्ट क्लास में आपको बताया था कि किस तरीके से आपको यहाँ पे कोई चीज़ें इंपोर्ट कर लेनी है और कनेक्ट कैसे करनी है, लाइक 1 2 3 4 ये चीज़ें। जैसे अगर मैं वो फाइल ओपन कर लूँ, सो हमने ऐसा बेसिकली बताया था कि डिफरेंट डिफरेंट हम फाइल लेके और उसके ऊपर किस तरीके से कनेक्शंस वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली हुआ था लास्ट क्लास में। तो आज के क्लास में चलिए एक बार मैं यहाँ पे वापस से आर प्रेस करके रीड नोड ले लेता हूँ और रीड नोड लेकर कोई भी एक फाइल पहले मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे कोई भी फाइल, जैसे सपोज ये वाली फाइल मैं ले लेता हूँ यहाँ पे और उसको वन से कनेक्ट कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो कि कुछ इस तरीके से ये फाइल हमारे सामने यहाँ पे आ चुका है। अभी यहाँ पे आप देखोगे ना, तो अभी यहाँ पे अगर आप देखो, जैसे सपोज यहाँ पे आपने एक ब्लर नोड लगा लिया, ठीक है। अब ये नोड और कैसे लेने वो भी मैं आपको बताता हूँ। सो ब्लर नोड अगर लगाया तो आप यहाँ पे देखो कि दो चीज़ें कुछ भी आ गई, यानी कि दो एट्रीब्यूट्स यहाँ पे आ गई। अगर आप इसके साथ ही साथ अगर आप टी लगाते हो तो तीन एट्रीब्यूट्स यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको बहुत कंफ्यूजन हो सकता है। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे आना है और यहाँ पे आकर आप इसे स्टेन को, यानी कि स्टेन का मतलब है कि 10 एट्रीब्यूट्स एक साथ खुल सकते हैं, तो मैं एक प्रेस कर देता हूँ। इससे आप जिस पे डबल क्लिक करोगे, यानी कि जो नोड पे आप वर्क कर रहे होगे वही नोड की एट्रीब्यूट यहाँ पे सिलेक्ट रहेंगे। तो ये बहुत ही शानदार सा चीज़ है। अब अगर यहाँ पे नोड्स लाने, सपोज जैसे आपको ब्लर नोड्स लाना है या ट्रांसफॉर्म नोड्स लाना है, तो कैसे लाओगे? देखो, एक तो कि आप यहाँ पे जा सकते हो, ये आप जितने भी देख रहे हो इसके अंदर में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। लाइक कौन सी चीज़ें आपको लेनी है, सफल्स लेनी है या फिर यहाँ से कलर स्पेस वगैरह लेना है, मिनिमम कलर लेना है, क्या लेना है, वो सारी चीज़ें यहाँ से आपको मिल जाने वाली है। यहाँ पे अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको ब्लर भी मिल जाएगा और ब्लर के सामने आपको बी दिख रहा है, तो ये इसका हॉट की है, यानी कि अगर आप बी प्रेस करेंगे तो आपको ब्लर मिल जाएगा। तो ये एक चीज़ तो यहाँ से भी मिल जाएगा। तो मे भी आपको यहाँ से ढूंढना थोड़े आपके लिए मुश्किल हो सकता है। तो आपको क्या करना है कि आपको टैब प्रेस करना है, अपने इस नोड पैनल में जाकर टैब प्रेस करना है और यहाँ पे आपको जो भी चाहिए, जैसे हमें ग्रेड नोड चाहिए तो मैं यहाँ से ग्रेड नोड ऐसा टाइप करके ले सकता हूँ और ये ग्रेड नोड इजीली आ जाएगा। और अब मैं इसको जहाँ भी चाहूँ वहाँ पे इसको इस तरीके से ले जाके कनेक्ट कर सकता हूँ। देखिए, सो हमने यहाँ पे ऐसा ग्रेड नोड को कनेक्ट कर दिया। अभी यहाँ पे ग्रेड नोड से रिलेटेड आपको इंफॉर्मेशन मिल रहा होगा। तो ये बेसिकली क्या है कि ये है ग्रेड नोड से रिलेटेड कि आपको कोई भी नोड किस तरीके से लेनी है।
ठीक है, ये समझ में आ गया। तो आप ये दोनों तरीके से आप ले सकते हो। बेसिकली हम लोग ज़्यादातर टैब यूज़ करके ही लेते हैं तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। अगर आपको अभी सपोज़ मान लो कि यहाँ पे आपको एक बैकग्राउंड जैसा कुछ चाहिए या यहाँ पर एक बॉक्स बनानी है, तो आप क्या करेंगे, तो उसके लिए आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ से आप ले लेंगे कांस्टेंट नोड। अब ये कांस्टेंट नोड जो है, कांस्टेंट नोड आपको एक सिंगल कलर देता है, कोई भी कलर आप ले सकते हो इसके अंदर। तो हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ से आपको जो भी कलर लेनी है वो कलर ले सकते हो। अब इन दोनों को हमें कनेक्ट कैसे करना है, तो उसके लिए आपको एम प्रेस करना होगा, मर्ज। और मर्ज में दो नोड्स होते हैं, ए एंड बी। ए का मतलब होता है फोरग्राउंड और बी का मतलब होता है बैकग्राउंड। तो अभी के लिए हम ए फोरग्राउंड इसको बनाते हैं और बैकग्राउंड हम बना लेते हैं इसको। तो ये दिखेगा कैसे, तो वन प्रेस करिए, आपको यहाँ पे ये आ जाएगा। अब यहाँ पे दो चीज़ें और हो रही हैं कि ये एक तो बहुत बड़ा है, तो चलो बाद में आते हैं, हम उसको पहले ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं इसे। और ट्रांसफॉर्म करके मैं क्या करना चाहता हूँ कि मैं इसको स्केल करना चाहता हूँ कुछ इस तरीके से, और मैं चाहूँ तो यहाँ पे इसको ऐसा लगा सकता हूँ। तो देखिए ये हमारा अभी लग चुका है यहाँ पे सेटिंग, यानी कि अभी आपको यहाँ पे कुछ भी लिखना है तो आप लिख सकते हो, इसको इस तरीके से करना है आप कर सकते हो। ये सारे नोट्स के बारे में एक एक करके मैं आपको बाद में बताऊंगा, so don't worry about that. तो ये आपका नोड यहाँ पे लग गया है। अभी अगर आप यहाँ पे जाते हो, सपोज ये तो हो गया नोड से रिलेटेड कि आप किस तरीके से नोड को कनेक्ट करेंगे। अब इनको भी आप अच्छे से यहाँ पे सजा के ऐसे रख सकते हो कि जैसे जहाँ पे जिसको रखना है उसे आप वहाँ पे ऐसे सजा के रख सकते हो। ये नहीं चाहिए तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि कुछ और भी चीज़ें, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको यूज़ करनी होगी। जैसे अगर आप सपोज मान लो कि आप ये जो प्रॉपर्टी बार है इसको आप फ्लोटिंग बनाना चाहते हो, तो आप यहाँ से आके आप इसको फ्लोट पैन कर सकते हो। फ्लोट पैन कर दोगे तो ये फ्लोटिंग हो जाएगा और फिर आप अपने मन मर्जी के हिसाब से इसको जहाँ चाहो वहाँ पे रख सकते हो। अगर आपको सपोज मान लो कि इसे वापस यहाँ लगाना है तो क्या करना है, आपको इसको बंद करना है, बंद कर दीजिए। वापस इसमें आप जाएंगे तो यहाँ पे विंडोज़ मिलेगा और विंडोज़ के अंदर में आपको मिल जाएगी यहाँ पे लाइक ऐसा कस्टम्स और यहाँ पे प्रोग्रेस और प्रॉपर्टीज़। तो आप प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करेंगे तो ये वापस से प्रॉपर्टीज़ आपकी यहाँ पे आ जाएगी। अब अगर आप डबल क्लिक करते हैं तो ये ऑप्शन वापस आपको मिलेगा। अगर आप चाहते हो इसे स्प्लिट करना, लाइक स्प्लिट वर्टिकल करना, तो ये दो पार्ट में वर्टिकली डिवाइड हो जाएगा। यानी कि अब आप यहाँ पे भी कोई भी चीज़ लाकर ओपन कर सकते हैं। जैसे अगर आपको यहाँ पे नोड ग्राफ ओपन करनी है तो देखिए नोड ग्राफ आपका यहाँ ओपन हो गया बजाय यहाँ ओपन होने के।
अगर मैं यहाँ से कर दूँ इसको क्लोज पैन और यहाँ आकर मैं वापस से कर दूँ नोड ग्राफ, तो हमारी नोड ग्राफ यहाँ पे आ जाएगी। तो हम बहुत ईजिली इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से इसको हॉरिजॉन्टल स्प्लिट करना चाहते हैं, आप स्प्लिट हॉरिजॉन्टली कर सकते हो। और यहाँ पे भी आप चाहो तो कोई भी चीज़ आप यहाँ पे ले सकते हो, जैसे प्रोग्रेस बार यहाँ पे आप ऐसा ले सकते हो। अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसमें जाएंगे और इसे क्लोज टैब यानी क्लोज पैन कर देंगे और क्लोज टैब कर देंगे। क्लोज टैब करेंगे तो आपका जो टैब आपने खोला था वो बंद हो जाएगा, और अगर आप यहाँ पे क्लोज पैन कर देते हैं तो पूरी की पूरी पैन आपकी बंद हो जाएगी। सेम यहाँ पे अगर आप आकर अगर अब इसको स्प्लिट वर्टिकल कर देते हो या हॉरिजॉन्टल कर देते हो तो दो दो व्यूअर्स भी अगर आप लेने चाहते हो, जैसे मैंने ये कर दिया और मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे जाकर अगर मैंने कहा कि भाई हमें एक नई व्यूअर लेनी है, तो देखो एक व्यूअर वन जो था यहाँ पे अभी आ गया है। अभी अगर मैं यहाँ पे कर दूँ व्यूअर टू को ऐसा टू कर दूँ तो अभी हमारे पास जैसे अब मैं यहाँ पे जाऊँ तो यहाँ पे व्यूअर टू भी आ गया है। ठीक है, तो आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आकर आप व्यूअर वन है, उसी तरीके से आप यहाँ पे व्यूअर वन को इसके अंदर ऐसा डिस्प्ले करा सकते हैं। तो यहाँ पे और भी व्यूअर्स आपके ओपन हो जाएंगे अगर आपको चाहिए इस तरीके के। तो मैं कर देता हूँ पैन। अब ये देखो यहाँ पे ये पैन हो गया है। तो कुछ इस तरीके से अभी यहाँ पे मैं वन रखता हूँ तो ये हमारा वन रहेगा, टू वाला हमें नहीं चाहिए। सपोज ये देखो टू का है ना, सब बंद कर दो, तो अभी इसे वन से कनेक्टेड है अभी। तो ये हमारा यहाँ पे काम हो गया। तो इस तरीके से आप पैन को अपने हिसाब से लाइक सेट कर सकते हो कि कहाँ पे आपको इसे सेट करना है, कहाँ पे नहीं करना है। अगर आपको न्यू व्यूअर चाहिए तो एक शॉर्टकट यूज़ कर सकते हो, कंट्रोल आई। कंट्रोल आई करोगे तो आपको एक नया व्यूअर यहाँ पे देखो व्यूअर वन, व्यूअर टू यहाँ पे आपको मिल गया। व्यूअर वन के अंदर में ये रहेगा और व्यूअर टू के अंदर में ये रहेगा। तो कुछ इस तरीके से आप नया व्यूअर भी ले सकते हो। बहुत सारे शॉर्टकट्स भी हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा। फिलहाल के लिए आप इस मर्ज को प्रैक्टिस कीजिए कि किस तरीके से दो तीन चीज़ों को हम मर्ज कर सकते हैं। फिर अगले वीडियोस में मैं आपको दिखाऊंगा आगे की चीज़ें कि ट्रांसफॉर्म कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care and channel पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों के साथ भी शेयर करो, क्योंकि अब इस चैनल पे बहुत सारी चीज़ें आने वाली है, क्योंकि इस चैनल को सपोर्ट करना आपका काम है, बाकी सारा काम आप मेरे ऊपर छोड़ दो। Thank you so much for watching this video.